हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आप सबको हिंदी ग्रामर में से चैप्टर 9 यानी कि विशेषण, जिसे हम इंग्लिश में एडजेक्टिव कहते हैं, उस चैप्टर को पढ़ाऊँगी। तो स्टूडेंट्स, पहले हम ये जानेंगे कि विशेषण की परिभाषा क्या होती है। संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को हम हमेशा विशेषण कहते हैं। जैसे सुंदर, लंबा, रंग बिरंगे, नीली आदि, ऐसे सारे शब्द विशेषण कहलाते हैं। अब विशेषण शब्द जिस चीज़ की विशेषता बता रहे होते हैं उन्हें हम विशेष्य कहते हैं। यानी कि आसमान में नीला पक्षी उड़ रहा है, अगर मैं ये सेंटेंस लूँ तो पक्षी कैसा है, वो नीला है, तो फिर नीला विशेषण हो जाएगा और पक्षी विशेष्य हो जाएगा, क्योंकि नीला पक्षी की क्वालिटी बता रहा है। तो जैसे कि यहाँ पे भी एक सेंटेंस दिया हुआ है, परिश्रमी व्यक्ति सफलता पाते हैं। कैसे व्यक्ति पाते हैं? परिश्रमी, तो परिश्रमी विशेषण हो जाएगा, व्यक्ति विशेष्य हो जाएगा। नेक्स्ट पेज पर हम आएंगे विशेषण के भेद पर। तो विशेषण चार प्रकार के होते हैं, गुणवाचक, परिमाणवाचक, संख्यावाचक, संकेत या फिर सर्वनामिक विशेषण। अब गुणवाचक यानी कि जो किसी भी विशेषण की क्वालिटीज़ बता रहे हो, जैसे कि गुण बोलने से अब गुण अवगुण दोनों इसके अंदर आएगा, आकार, प्रकार, रंग, गंध, स्वाद, ये चीज़ें भी आएंगी, स्थान, स्थिति, ये चीज़ें भी आएंगी। गुण अवगुण जैसे भारतीय सैनिक वीर होते हैं, वो कैसे होते हैं? वीर होते हैं, ये गुण बताया जा रहा है। आकार प्रकार यानी कि वो कैसा है दिखने में, जैसे कि कुतुब मीनार ऊंची इमारत है तो ऊंची उसका आकार और प्रकार बता रहे हैं। रंग, गंध और स्वाद, आम सुगंधित है तो मीठा भी होगा, सुगंधित जिसमें हम स्मेल की बात कर रहे हैं और मीठा तो उसका स्वाद बता रहे हैं। स्थान, स्थिति, जैसे ये जापानी गुड़िया कहाँ से आई। नेक्स्ट हम जाएंगे नेक्स्ट पेज के दूसरे भेद पर, जो कि है परिमाणवाचक विशेषण। किसी वस्तु के माप तोल संबंधी परिमाण का बोध कराने वाले शब्द परिमाणवाचक विशेषण होते हैं। जैसे कि 2 लीटर दूध लेते आइए, यानी कि यहाँ पे हमने माप क्या दिया हुआ है कि 2 लीटर दूध लाना है, तो फिर ये इसका परिमाण हो गया। नेक्स्ट आता है निश्चित वाचक, निश्चित परिमाणवाचक। निश्चित परिमाणवाचक यानी कि जो हम एकदम एग्जैक्ट क्वालिटी या क्वांटिटी बताएं। 2 किलो चावल, यहाँ पे एग्जैक्ट बताया हुआ है कि कितना चाहिए, 2 किलो। अनिश्चित जैसे कि सोने से पहले कुछ खा लेना, अब कुछ से कुछ पर्टिकुलर नहीं बताया हुआ है कि क्या खाना है, बट इसलिए ये यहाँ पे अनिश्चित वाचक परिमाण हो जाएगा।
संख्यावाचक, संख्या यानी कि विशे संख्यावाचक विशेषण विशेष्य की संख्या बताते हैं। जैसे कि तीन लड़के, चार ठग, यानी कि यहाँ पे संख्या बताया गया है दो, तीन, चार ऐसे। तो यहाँ पे भी इसके अंदर भी दो आ जाएगा, जैसे कि निश्चित संख्यावाचक यानी कि कक्षा में तीस विद्यार्थी है। अब एग्जैक्ट हमें किसी भी क्लास में हमें उस टीचर को या फिर स्टूडेंट्स को भी एग्जैक्टली उनकी स्ट्रेंथ यानी कि कितने स्टूडेंट्स प्रेजेंट है वो पता होता है। तो कक्षा में तीस विद्यार्थी है, ये एग्जैक्ट बताया गया है, इसलिए ये निश्चित। अनिश्चित माने सारे लोग बाहर खड़े, अब सारे बोलने से कितने वो हमें नहीं पता। नेक्स्ट यहाँ पे ध्यान रखने की बात ये है कि संख्यावाचक विशेषण उन्हीं उन्हीं संज्ञाओं के होते हैं जिनको गिना जा सके, जिनकी गिनती संभव नहीं, नाप तोल होता हो, उनके साथ परिमाणवाचक विशेषण ही आते हैं। संख्यावाचक में गिना जा सके ऐसी चीज़ें आएगी और परिमाणवाचक में ऐसी चीज़ें आएगी जिनके हम माप तोल करते हैं, यानी कि जैसे कि दो लीटर, दो एकड़, ऐसी चीज़ें। विशेषण और सर्वनाम, ये लड़का कौन है, ये आज स्कूल नहीं जाएगा। विशेषण ये हो जाएगा जो एकदम संज्ञा के सामने ही लग रहा है, जो संज्ञा के एकदम आगे है। अब यहाँ पे सर्वनाम में आप दे सकते हैं ये आज स्कूल नहीं जाएगा, यहाँ पे कोई संज्ञा से पहले स, आ, किसी आ, सर्वनाम के शब्दों का इस्तेमाल है नहीं है, इसलिए ये सर्वनाम में आएगा। और जिन संज्ञा से पहले किसी सर्वनाम का इस्तेमाल होता है वो आ जाएगा विशेषण के अंदर। जैसे कि डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव यानी कि संकेतवाचक या तो सार्वनामिक विशेषण भी कहते हैं। जो कोई सर्वनाम किसी संज्ञा की ओर संकेत करे, उसकी विशेषता बताए तो वो सर्वनाम नहीं संकेतवाचक विशेषण कहलाता है या फिर सर्वनामिक विशेषण भी कहलाता है। जैसे कि ये हो जाएगा, संज्ञा से पहले ही बिल्कुल सर्वनाम लगा है यानी कि ये सर्वनामिक विशेषण हो जाएगा। और यहाँ पे संज्ञा से पहले सर्वनाम नहीं लगा है तो ये सिर्फ सर्वनाम का शब्द होगा। प्रविशेषण होता है जैसे कि सुजाता ने बहुत सुंदर चित्र बनाया। अब जो विशेषण के साथ एक और विशेषण लगा देते हैं, जैसे कि कभी-कभी विशेषणों के साथ हम एक और विशेषण लगा देते हैं तब वो हो जाएगा प्रविशेषण, जैसे सुजाता ने बहुत सुंदर चित्र बनाया। विधेय विशेषण, प्राय विशेषण विशेष्य से पहले आते लेकिन जब ये विशेष्य के बाद आते हैं तो उन्हें विधेय विशेषण कहा जाता है। जैसे कि जो विशेषण विशेष्य के बाद आ जाए उनको हम विधेय विशेषण कहेंगे। विशेषण के बारे में कुछ और जानने के लिए यहाँ हम देखेंगे संज्ञा से व्युत्पन्न विशेषण, जो प्रत्यय, संज्ञा और फिर विशेषण इन दोनों से मिलकर बने हैं। जैसे प्रत्यय आ और संज्ञा हो जाएगा सच, तो विशेषण क्या हो जाएगा सच्चा।
ऐसे ही प्रत्यय यहाँ पे ई है, संज्ञा चीन, तो विशेषण क्या हो जाएगा? चीनी। सेम यहाँ पे सर्वनाम से व्युत्पन्न विशेषण में आएगा यह से सर्वनाम से ऐसा, वह से वैसा। क्रिया का ऊ से खा, खाऊ, मतलब प्रत्यय ऊ, क्रिया खा, दोनों मिलाकर खाऊ, यानी कि ये हो जाएगा क्रिया से व्युत्पन्न विशेषण। अब अव्यय से व्युत्पन्न विशेषण क्या होंगे? जैसे कि प्रत्यय में ई है और अव्यय क्या है? ऊपर, तो फिर विशेषण क्या आ जाएगा? ऊपरी। ऐसे ही यहाँ पे टेबल दिया हुआ है जिनमें इन्हीं चीज़ों से कि मतलब सर्वनाम से, क्रिया से, अव्यय से या फिर संज्ञा से भी हम कैसे चेंज करके उसको विशेषण में लाएंगे। तो इस चैप्टर में इतना ही। Thank.